Hello friends, welcome to Jyoti study centre. मैं हूं आपकी होस्ट दोस्त ज्योति। एक बार फिर से एक नए टॉपिक को लेके आपके बीच हाजिर हूं। हमारा आज का टॉपिक है what to say on thanks और Thank you. जब कोई आपको thank या Thank you बोलता है तो आप उसके जवाब में क्या-क्या कह सकते हैं, कुछ इसी बारे में हमारा आज का ये वीडियो है। दोस्तों, जब कोई आपको Thanks या Thank you बोलता है तो आप कह सकते हैं मेंशन not या don't mention. इसका इस्तेमाल आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों, कलीग्स के बीच में कर सकते हैं। जब आपने उनकी कोई छोटी सी मदद की हो और वो उन्होंने आपको Thank you बोला हो तो आप कह सकते हैं मेंशन not या don't mention, जिक्र करने की भी ज़रूरत नहीं। Don't mention it was nothing. Suppose आप और आपके फ्रेंड डिनर के लिए गए हैं और आपने बिल भर दिया तो आपका दोस्त आपको Thank you बोलेगा तो आप कह सकते हैं don't mention it was nothing, कोई जिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये कुछ नहीं था, it was nothing, don't mention it was nothing. आइए देखते हैं नेक्स्ट तरीका क्या हो सकता है thank के जवाब देने के लिए। नो प्रॉब्लम। नो प्रॉब्लम आप तब कह सकते हैं जब आपने किसी की बहुत छोटी सी मदद की हो, जैसे किसी का पेन गिर गया हो, आपने उसे उठा के दिया हो, एड्रेस बताया हो, या डिनर टेबल पे आपने चम्मच पास किसी को किया हो और वो आपको Thank you बोलता है तो आप कह सकते हैं नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं। आइए देखते हैं नेक्स्ट तरीका क्या हो सकता है। एनी टाइम। एनी टाइम का मतलब कभी भी। दोस्तों कलीग्स के बीच अगर आप उसकी कोई मदद करते हैं, वो आपको Thank you बोलता है तो बदले में आप कह सकते हैं एनी टाइम। एनी टाइम का मतलब होता है दोस्तों कभी भी। एनी टाइम फॉर you, आप तुम्हारे लिए कभी भी। इस तरह से हम उसके Thank you के जवाब में हम कह सकते हैं। माय प्लेजर। माय प्लेजर यह मेरा सौभाग्य है। जब आप अपने मन से किसी की खुशी के लिए कुछ करते हैं और वो आपको Thank you बोलता है तो आप my pleasure कह सकते हैं। सपोज आपने अपनी वाइफ के लिए बर्थडे पार्टी अरेंज की है और उन्होंने आपको Thank you बोला है तो आप कह सकते हैं my pleasure. जब आप अपने मन से किसी किसी खुशी के लिए कुछ करते हैं तो आप कह सकते हैं my pleasure. Glad to help, you truly you are truly welcome. अगर आप कोई आपको मदद के लिए Thank you बोलता है तो आप कह सकते हैं मदद करके मुझे बहुत खुशी है, आपका बहुत स्वागत है। कुछ इस तरीके से भी आप जवाब दे सकते हैं। Glad to help, you you are truly welcome, anything for you या anything to make you happy. ये किसी करीबी के साथ इसका इस्तेमाल किया जाता है। कुछ भी तुम्हारे लिए, जब आप किसी के लिए अपने करीबी के लिए कुछ करते हैं वो आपको Thank you बोलता है तो आप कह सकते हैं anything for you, anything to make you happy, तुम्हें खुश करने के लिए कुछ भी, तुम्हारे लिए कुछ भी। कुछ इस तरीके से हम Thank you का जवाब दे सकते हैं। It's okay, not a problem, anything for you.
Any sorry any time for you, किसी भी टाइम तुम्हारे लिए दोस्तों, कलीग्स, रिश्तेदारों के बीच हम कह सकते हैं Thank you के बदले it's okay, not a problem, anything for you. कुछ इस तरह से हम उनके Thank you के जवाब में कह सकते हैं। Happy to be of service, ये ऑफिस टर्म है, ऑफिस के टर्म में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। सपोज आप, अ, किसी ऑफिस में आपने किसी की मदद की है, अ, आपको happy to be of service का मतलब होता है दोस्तों सेवा दे के बहुत बहुत खुशी है, आपकी सेवा करके खुशी है। तो इस तरह का टर्म, इस तरह के सेंटेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं हम। और welcome और your welcome, ये तो हर सिचुएशन में लगभग हम इस्तेमाल कर ही लेते हैं। नहीं कुछ दिमाग में आता है तो हम welcome या your welcome कह देते हैं। कुछ इन तरीकों से हम Thank you के जवाब में Thank you के जवाब दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का ये वीडियो, Thank you के जवाब देने से रिलेटेड वीडियो। Jyoti study centre के साथ यूं ही जुड़े रहिए, इसके सारे आने वाले वीडियोस को देखिए, आपको ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करती हूँ इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी।